पर्दीप शर्मा बूडपुर काम से हैं पर्दीप जी ये आग लगी हुई है परियोरों को नुकसान है इससे सामने कबाड़ा ही पड़ा है कैसे आग लगते हैं कौन इस आग को लगाता है ये पनिया सारी गोदामों से आती है जो पनिय के गोडामों से हैं और ये पन्नी को यहां रात को फैंक जाते हैं और आग भी लगा जाते हैं जिससे काफी हमारे बच्चों को परदूशन की वज़े सांस लेने में दिक्कत होती है और ये गंभीर मामला है जिस पर अभी तक कोई हमें रिजल्ट्स नहीं मिले हैं और ये अनावरत जारी है अभ बुड़पूर पर जो नेशनल हाइवे पर यहां यह लिंक होता है तो इस से लेकर और इस बीच के दाएरे में रोज पनिया भैगी जाती है और कभी यहां जला दिया कभी 500 मीटर की दूरी पर जला दिया इस तरह कई इनों ने अपने पॉइंट्स मना रखें और वहां डा जैसे पुरुआ होवा चलती है तो सारा दूवा उदर ही जाता है एक सबमाली गोदा वगरा यह सब अपनी यहां डाल वा देते हैं फृरी बरावर में ठरट एंपू वालों को दो पैसे चाहिए को यहां डाल जाते तो कारवाई उना दाले ना जला जाए जाए ना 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 मेरा नाम नाम नगेंदर परजापती है मैं गाउबुडपुर से निवाशी हूँ तो नगेंदर जी यहां पर खोड़ा डलावा आग भी लेगे पेड़ु जले में क्या वजय है यहां पर खोड़े माग लगाने की कौन लोग लगाते हैं किस परकार काई खोड़ा होता है य यहां पर जितने भी फैक्टरिया गोदाम बने हुए अवे दुरूप से वे रात के समया आके यहां पर पनिया डाल देते हैं और उनमें आग लगा देते हैं पूरी रात गाउवाले हैं ना दुमे की उसमें सोते हैं और सुबह उठते हैं तो काड़ा आसमान हुआ पाता ह है पराली से जादा यह जो पनिया जलाने में यहां पर लैधर वगरा जो सूझ के होते हैं उनमें आग लगा दी जाती है उसके बाटरी लिक नदर और यह वन शेटर हैं उसके इंदर जान्वर भी रहते हैं वे भी बीमार हो रहें से और सभसे च्जाड़ा पुरा आसर हमा पर अभी तक पनिया ऐसी के ऐसी पड़ी हुई है कम्प्लेंट करें बोदिन होगे ना तो इपनिया उठती कोई भी आग की तिल्ली दिखाते हैं फिर बभग उठती है और मुनुक्षान हमें उठाना पड़ता है अभी आपने बताया कि अधिकारी एक दूसरे को पर इंटाल मोटोल कर रहे हैं लेकिन एंजटी की बात माने तो यह अधिकारियों को इसको पर कारवाई करने चाहिए हाँ यह तो हम सबका काम है हम सबको जागर कोना चाहिए और सरकार को सोचना चाहिए कि इस पे राजनीती ना करके केवल जनता का द्यान रखना चाहिए क्योंकि यह परदूसन किशी एक पर्टिकुलर आदमी के घर नी जाएगे सबके पास ही जा रहा है और हमारे बच्चे इसी से इतने जादा बीमार हो रहे है कि उनकी खासी जुकाम नजले ठीक नहीं हो रहे हमारे अरिये के अंदर